Hello friends, welcome to GS analysis centre. तो डेली करंट अफेयर के सत्र में आज हम डिस्कस करेंगे 30 मई का करंट अफेयर। करंट अफेयर के साथ साथ जितने भी इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट होंगे सारे को डिस्कस करेंगे। साथ ही इसका PDF इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, करंट अफेयर के अलावा टॉप 15 जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे जो कि आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण यानी नेशनल अचीवमेंट सर्वे 2021 के अनुसार भारत में कितने प्रतिशत स्कूली छात्र पैदल स्कूल जाते हैं? तो देखिए, पिछले साल 12 नवंबर को भारत के सभी प्रकार के स्कूलों में राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण का आयोजन किया गया था केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा, और इसका अभी हाल ही में रिजल्ट जारी किया गया है। इसके अनुसार 48% छात्र जो हैं ये स्कूल जाते हैं पैदल ही। इसके अलावा जितने भी छात्र हैं उनके पास स्कूल जाने के लिए यातायात के साधन हैं, लेकिन 48% छात्र जो हैं पैदल ही स्कूल जाते हैं और आते हैं। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण 2021 के जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं सभी को याद रखिएगा। ये सर्वेक्षण आयोजित किया जाता है शिक्षा मंत्रालय द्वारा। शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान। देखिए, इसके पहले 2017 में इसका आयोजन किया गया था और ये सर्वेक्षण कक्षा 3, 5, 8 और 10 के बच्चों की सीखने की क्षमता का व्यापक मूल्यांकन और सर्वेक्षण करने के लिए आयोजित किया जाता है। देखिए, इस बार के सर्वेक्षण में ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्रों के 720 जिलों के 1,18,000 स्कूलों के 5 लाख से अधिक शिक्षकों और 34 लाख छात्रों ने भाग लिया था। और इस सर्वेक्षण के अनुसार देश में कम से कम 44% स्कूली शिक्षकों के पास काम करने के लिए पर्याप्त स्थान नहीं है। वहीं इस सर्वेक्षण के अनुसार केवल 58% शिक्षकों ने ही नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति से संबंधित चर्चाओं में भाग लिया था, जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति है 2020। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, 1971 के युद्ध में जान गंवाने वाले सैनिकों का प्रतीक उल्टा राइफल और हेलमेट इंडिया गेट से डैश में स्थापित किया गया है। देखिए, 1971 में जो भारत पाक के बीच में युद्ध हुआ था उसमें जान गंवाने वाले सैनिकों की याद में दिल्ली में इंडिया गेट के पास में उल्टा राइफल और हेलमेट, उनकी याद में ये एक प्रकार का स्मारक है, इसे स्थापित किया गया था। लेकिन अभी हाल ही में इसे स्थानांतरित किया गया है कहाँ पर? राष्ट्रीय युद्ध स्मारक में। ऑप्शन ए सही उत्तर है, राष्ट्रीय युद्ध स्मारक यानी नेशनल वॉर मेमोरियल। और यह नेशनल वॉर मेमोरियल 2019 में स्थापित किया गया था और इसके क्षेत्र को परम योद्धा स्थल कहा जाता है। देखिए, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बने थे कुछ दिन पहले ही। अमर जवान ज्योति ये भी इंडिया गेट के पास में ही था, इसे भी स्थानांतरित किया गया था इसी साल राष्ट्रीय युद्ध स्मारक में। ठीक है, यानी राष्ट्रीय युद्ध स्मारक में इसका विलय कर दिया गया था। इंडिया गेट से अमर जवान ज्योति को स्थानांतरित किया गया था, वो जगह खाली हो गया। अब वहां पर क्या है, तो वहां पर सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा स्थापित की गई है। देखिए, भारत पाकिस्तान के 1971 के युद्ध के 50 साल पूरे होने के मौके पर अमर जवान ज्योति को राष्ट्रीय युद्ध स्मारक में विलय किया गया है।
अमर जवान ज्योति का निर्माण कब किया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर में किया गया था। वहीं दिल्ली स्थित जो नया राष्ट्रीय युद्ध स्मारक है, इसका निर्माण कब किया गया था? 2019 में किया गया था। वहीं इंडिया गेट का निर्माण 1921 में किया गया था और इंडिया गेट का डिजाइन किया था सर एडविन लुटियंस ने, ठीक है। और सर एडविन लुटियंस ने ही दिल्ली का जो राजधानी, जो राष्ट्रपति भवन का इलाका है, संसद भवन का इलाका है, वो सभी का डिजाइन का जो श्रेय दिया जाता है सर एडविन लुटियंस को ही दिया जाता है। नेक्स्ट, 27 मई 2022 को अफगानिस्तान पर चौथी क्षेत्रीय सुरक्षा वार्ता का आयोजन कहां पर किया गया? तो देखिए, इस डायलॉग का आयोजन किया गया दुशांबे में। दुशांबे ताजिकिस्तान की कैपिटल है। और इस वार्ता में भारत की ओर से प्रतिनिधित्व किए भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, ठीक है। काबुल अफगानिस्तान की कैपिटल है, वहीं ताशकंद ये उज्बेकिस्तान की कैपिटल है। और एक ताशकंद समझौता आप सभी को मालूम होगा, ताशकंद समझौता हुआ था 10 जनवरी 1966 को ताशकंद में, ठीक है। 1965 में भारत पाक के बीच में जो युद्ध हुआ था, तो युद्ध विराम के लिए, शांति के लिए दोनों देशों के बीच में ताशकंद समझौता हुआ था 10 जनवरी 1966 को। और इस समझौते पर हस्ताक्षर किसने किया था? उस समय के भारत के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री और उस समय के पाकिस्तान के प्रधानमंत्री मोहम्मद अयूब खान ने। नूर सुल्तान जो है ये कजाकिस्तान की कैपिटल है। देखिए, इस वार्ता में भारत के अलावा ताजिकिस्तान, रूस, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ईरान, किर्गिस्तान और चीन के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों ने हिस्सा लिया था। नेक्स्ट, किस राज्य सरकार ने समान नागरिक संहिता यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू, लागू करने के लिए जस्टिस रंजना देसाई की अध्यक्षता में एक मसौदा समिति का गठन किया है? रंजना देसाई जो कि सुप्रीम कोर्ट की पूर्व जज हैं, इन्हीं की अध्यक्षता में हाल ही में उत्तराखंड की सरकार ने समान नागरिक संहिता को लागू करने के लिए एक मसौदा समिति का गठन किया है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर है। देखिए, उत्तराखंड की बात करें तो हाल ही में यहाँ पर एक ऐप लॉन्च किया गया है, एक हज़ार चौंसठ भ्रष्टाचार विरोधी मोबाइल ऐप। हिम प्रहरी योजना, दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना, मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना शुरू की गई है। सेना और अर्धसैनिक बलों के परिवारों की शिकायतों के निपटारा के लिए डिफेंस फोर्सेज हेल्प डेस्क स्थापित किया गया है। रानीखेत में भारत का पहला घास संरक्षण क्षेत्र स्थापित किया गया है। वहीं हल्द्वानी, नैनीताल के हल्द्वानी में लाल कुआं वन अनुसंधान केंद्र में देश की पहली सुरभि वाटिका स्थापित की गई है। सुरभि वाटिका यानी एरोमेटिक गार्डन। चमोली के माना गांव में देश का सबसे ऊंचा हर्बल गार्डन स्थापित किया गया है। उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं अक्षय कुमार और ऋषभ पंत। देहरादून के चकराता शहर में भारत का पहला क्रिप्टो गेमिंग गार्डन स्थापित किया गया है। वहीं 100% साक्षरता वाला देश का पहला जिला है देहरादून। देखिए, उत्तराखंड जो है भारत के तीन राज्यों से अपनी सीमा शेयर करती है।
यह राज्य हैं उत्तर प्रदेश, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश। दो कंट्री में चीन और नेपाल से ही अपनी सीमा शेयर करता है। उत्तराखंड का गठन हुआ था 9 नवंबर 2000 ईस्वी को। जिलों की संख्या 13 है। दो राजधानियां हैं, विंटर कैपिटल देहरादून है और समर कैपिटल गैरसैंण। मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, यहाँ के राज्यपाल हैं गुरमीत सिंह और एक्टिंग चीफ जस्टिस हैं संजय कुमार मिश्रा। उत्तराखंड में लोकसभा सीट की संख्या 5, राज्यसभा सीट 3, विधानसभा सीट की संख्या 70 है। और ध्यान रखिएगा उत्तराखंड हाईकोर्ट कहाँ पर है? नैनीताल में है। यहाँ का राजकीय पशु कस्तूरी मृग, राजकीय पक्षी मोनाल, राजकीय वृक्ष बुरांश, राजकीय फूल ब्रह्म कमल और राजकीय खेल है फुटबॉल। बरादानाती, भोटिया, झोरा, पांडव, चपादी, कुमायूं, गढ़वाली तथा लांगवीर ये उत्तराखंड के प्रमुख लोक नृत्य हैं। रामगंगा नेशनल पार्क, इसी का पुराना नाम है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, हाल ही में इसका नाम बदला गया था। यह भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। Gangotri national park, Rajaji national park, valley of flower national park, Govind national park तथा नंदा देवी नेशनल पार्क सारे उत्तराखंड में हैं। Tehri dam, Manera dam, Koteshwar dam Bhagirathi नदी पर, लखवार डैम यमुना नदी, धौली गंगा डैम धौली गंगा नदी पर है। थारू, कोए, मारा, भोट, नीति यहाँ की प्रमुख जनजातियां हैं। आधिकारिक भाषा हिंदी है। लिपुलेख दारा, माना दारा, नीति दारा, थागाला दारा, मुलिंगला दारा, तुंझुनला दारा, बालचा दारा, कियोगात दारा और लाम्पिया दारा, ये सारे उत्तराखंड में हैं। नेक्स्ट, 28 मई 2022 को किस देश ने परमाणु सक्षम हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जीरकॉन का सफल परीक्षण किया? तो देखिए जीरकॉन ये परमाणु सक्षम हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल है रूस का। हाल ही में इसने इस मिसाइल का सफल परीक्षण किया। बैरेंट सागर में इसका परीक्षण किया गया और ये जो मिसाइल है इसकी गति है 9 मैक की, यानी आवाज़ से, साउंड से 9 गुना तेजी से ये उड़ान भर सकता है ये मिसाइल। ठीक है, देखिए इस मिसाइल को जीरकॉन जो मिसाइल है इसे थ्री एम टू टू और इस स्पेलिंग वाला सिरकॉन मिसाइल भी कहा जाता है। ठीक है, जीरकॉन या फिर सिरकॉन इसी का नाम है। यह रूस का मिसाइल है। देखिए रूस की बात करें तो रूस में इंस्टाग्राम को बैन किया गया है और इंस्टाग्राम के स्थान पर रूस ने हाल ही में रॉसग्राम नामक ऐप लॉन्च किया है। रूस के एशिया वाले भाग को साइबेरिया कहा जाता है। बैकाल झील ये दुनिया की सबसे गहरी झील है जो कि रूस में स्थित है। रूस और ईरान की सीमा पर स्थित है कैस्पियन सागर झील, ये विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। Don, Volga, Amur, Yenisei, Lena, Ob यहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं। इसमें वोल्गा नदी यूरोप की सबसे लंबी नदी है। एशिया की सबसे लंबी नदी है यांगतेजे नदी जो कि चीन में बहती है। विश्व की सबसे लंबी नदी है नील नदी। भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा नदी। दुनिया का सबसे लंबा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है, ये भी रूस में है। रूस के प्रमुख शहरों में मास्को जो कैपिटल है ये मॉस्कोवा नदी के किनारे है। स्टालिनग्राद वोल्गा नदी, लेनिनग्राद ये नेवा नदी के किनारे हैं।
मॉस्को राजधानी है, व्लादिमीर पुतिन यहाँ के राष्ट्रपति हैं, यहाँ की संसद का नाम है ड्यूमा और करेंसी है रशियन रूबल। नेक्स्ट, भारतीय नौसेना के गोदावरी श्रेणी के किस निर्देशित मिसाइल पोत को 34 साल के सेवा के बाद सेवामुक्त यानी रिटायर कर दिया गया है? तो देखिए, भारतीय नौसेना के गोदावरी श्रेणी का निर्देशित मिसाइल पोत है, इसका नाम है आईएनएस गोमती। आईएनएस गोमती को हाल ही में 34 साल की सेवा के बाद जो है सेवामुक्त कर दिया गया है मुंबई के मझगांव डॉक लिमिटेड में। Option D right answer. INS Gomti को 16 अप्रैल 1988 को नौसेना में कमीशन किया गया था और आईएनएस गोमती ने भारतीय नौसेना के ऑपरेशन कैक्टस, ऑपरेशन पराक्रम और ऑपरेशन रेनबो में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था। आईएनएस जो आप नाम सुन रहे हैं, आईएनएस का फुल फॉर्म क्या होता है? इंडियन नवल शिप्स, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है, इंडियन नवल शिप। भारतीय नौसेना की बात करें तो इसके, इसकी स्थापना की गई थी 1612 में। नौसेना दिवस हर साल 4 दिसंबर को मनाया जाता है। मुख्यालय नई दिल्ली में है। भारतीय नौसेना के चीफ हैं आर हरि कुमार, 25वें नंबर के चीफ हैं। वाइस चीफ हैं सतीश नामदेव घोरमड़े, डिप्टी चीफ हैं रवनीत सिंह। भारतीय नौसेना का मोटो है श नो वरुणा। स्वतंत्र भारत के प्रथम नौसेना प्रमुख थे रामदास कटारी। चलिए अगला क्वेश्चन है, सत्रहवें मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश कौन है? तो देखिए, मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का इस बार का ये सत्रहवां संस्करण है। इसमें फोकस देश है यानी कंट्री ऑफ फोकस है बांग्लादेश। ऑप्शन ए सही उत्तर है। मुंबई में शुरू हुआ है। कहाँ पर शुरू हुआ है ये? नेहरू सेंटर ऑडिटोरियम में, जो कि मुंबई के वर्ली में स्थित है। और इस महोत्सव का उद्घाटन किए केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल। ये केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं। इस महोत्सव में ये मुख्य अतिथि भी थे, ठीक है। और इस दौरान, इस महोत्सव के दौरान राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा श्रेणी में 119 फिल्मों और गैर प्रतिस्पर्धा श्रेणी में दो फिल्मों को दिखाया जाएगा। कंट्री ऑफ फोकस है बांग्लादेश। चलिए अब बांग्लादेश के बारे में जान लीजिए। बांग्लादेश से भारत के पांच राज्य अपनी सीमा साझा करते हैं। यह राज्य हैं मिजोरम, त्रिपुरा, असम, मेघालय और पश्चिम बंगाल। भारत अपनी सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा बांग्लादेश से ही शेयर करता है। गंगा नदी को पद्मा और ब्रह्मपुत्र नदी को यहाँ पर जमुना के नाम से जाना जाता है। बांग्लादेश से तीनों ओर से घिरा हुआ एकमात्र राज्य त्रिपुरा है। कैपिटल है ढाका। राष्ट्रपति हैं अब्दुल हामिद, प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना। यहाँ की संसद का नाम है जातीय संसद, करेंसी है टाका। यहाँ का राष्ट्रीय खेल है कबड्डी। देखिए, ढाका में दो अंतर्राष्ट्रीय निकाय का मुख्यालय है, साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन और बिमस्टेक का मुख्यालय ढाका में ही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में इफ्को कलोल में निर्मित नैनो यूरिया संयंत्र का उद्घाटन किया? देखिए, नैनो यूरिया ये एक प्रकार का लिक्विड यूरिया है जिसे इफ्को ने बनाया है भारत में, और ये जो है 40 से 50 किलो का जो बोरी आता था यूरिया का, उसका स्थान लेगा। मात्र 500 ml नैनो लिक्विड यूरिया जो है ये 40 से 50 किलो यूरिया के बराबर है। इसे बनाया है इफ्को ने। तो हाल ही में इस यूरिया के निर्माण के लिए एक संयंत्र स्थापित किया गया है। कहाँ पर? गांधीनगर में। गांधीनगर के इफ्को कलोल संयंत्र में इसे स्थापित किया गया है और हाल ही में इस संयंत्र का उद्घाटन किए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। इफ्को का फुल फॉर्म होता है Indian farmers fertilisers cooperative limited. ये भारत की सहकारी समिति है। इसकी स्थापना की गई थी 3 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को। मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में इसके चेयरमैन है दिलीप संघानी, एमडी और सीईओ हैं यूएस अवस्थी। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, शतरंज टूर्नामेंट चेसेबल मास्टर्स 2022 का खिताब किसने जीता है? तो प्रसिद्ध चेस टूर्नामेंट है ये चेसेबल मास्टर्स 2022। ये खिताब जीत लिया है डिंग लीरेन ने, जो कि चीन के रहने वाले हैं। इन्होंने फाइनल में भारत के आर प्रज्ञानानंद को हराकर ये खिताब अपने नाम किया। आर प्रज्ञानानंद ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं, वहीं डिंग लीरेन जो हैं ये चीन के चेस खिलाड़ी हैं। अब यहाँ पे चेस से रिलेटेड जितने भी हाल ही फिलहाल में टूर्नामेंट हुए हैं, विजेता कौन बना है इन्हें याद रखना है। Chessable's Sunway Formentera international chess tournament 2022 का खिताब जीते तमिलनाडु के डी गुकेश, इनका पूरा नाम है डोमाराजू गुकेश। अड़तालीसवां ला रोडा इंटरनेशनल ओपन शतरंज टूर्नामेंट 2022 का खिताब भी डी गुकेश ने ही जीता। मोनार्का मिनोरका ओपन शतरंज टूर्नामेंट भी इन्होंने ही जीता है। रेकजाविक ओपन शतरंज टूर्नामेंट 2022 का खिताब आर प्रगनंदा ने जीता, ये तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं। वहीं Delhi international open chess tournament 2022 का खिताब जीते अर्जुन एरिगैसी, जो कि तेलंगाना के रहने वाले हैं। पिछले साल विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप का खिताब नादिरबेक अब्दुल सत्तोरोव ने जीता, ये उज्बेकिस्तान के हैं। वहीं पिछले साल फिडे विश्व शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीते विश्व के नंबर वन चेस खिलाड़ी मैग्नस कार्लसन, ये नॉर्वे के हैं। 26 से 28 मई को तीसरा ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो 2022 किस संस्थान में आयोजित किया गया? इसका आयोजन किया गया पूसा स्थित भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में। पूसा कहाँ पर है? ये दिल्ली में है। ठीक है, तो याद रखिएगा भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान दिल्ली के पूसा में स्थित है। तो जैविक खेती का बढ़ावा देने के लिए हाल ही में ग्लोबल ऑर्गेनिक एक्सपो 2022 का आयोजन इसी संस्थान में किया गया और इस एक्सपो का विषय था प्रॉफिट प्रॉफिटेबिलिटी फॉर ह्यूमैनिटी, यानी मानवता के लिए लाभप्रदता। देखिए भारत सरकार जो है 2040 तक पूर्ण रूप से जैविक खेती बनने का लक्ष्य निर्धारित किया है, यानी 100 प्रतिशत जैविक खेती का लक्ष्य निर्धारित किया है। इसी सिलसिले में भारत का प्रथम जैविक खेती वाला राज्य बना है सिक्किम, यानी 100 प्रतिशत जैविक खेती को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य सिक्किम है। वहीं 100 प्रतिशत जैविक खेती को अपनाने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप है। तो फ्रेंड्स, यह था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब देखिए ऑप्शन में और भी ये संस्थान हैं, ये कहाँ पर स्थित हैं, इन्हें भी नोट कर सकते हैं। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान ये मैसूर में है, राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान ये हैदराबाद में है, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान ये लखनऊ में है। अब चलिए टॉप फिफ्टीन जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। आज से तैंतालीस हैं। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना दयानंद सरस्वती ने की थी। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो देखिए जो पंजाबी भाषा है इसकी लिपि है गुरुमुखी, और जो हम लोग हिंदी में लिखते हैं उसकी लिपि कौन सी है? देवनागरी है। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो देखिए यहाँ पे पूछ रहा है मुख्य भूमि का, तो मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है कन्याकुमारी। ठीक है, अगर क्वेश्चन ऐसे पूछे कि भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है तो वो है इंदिरा पॉइंट, जो कि अंडमान निकोबार में है। वहीं भारत का आ, सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है तो वो है इंदिरा कॉल, वहीं दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो इंसुलिन का प्रयोग किया जाता है मधुमेह रोग के लिए, मधुमेह के उपचार के लिए। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? विलियम बेंटिक। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तमिलनाडु का। उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ उनचालीस में। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय को। स्वामी दयानंद सरस्वती का असली नाम क्या था? मूल शंकर। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने। बैसाखी किसका प्रमुख त्यौहार है? तो ये सिखों का प्रमुख त्यौहार है बैसाखी। वास्को डिगामा जो है ये कहाँ का रहने वाला था? ये पुर्तगाल का रहने वाला था। इसने भारत में कब आया? पहली बार इस, इसने भारत में कदम रखा था चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री के समाधि स्थल का क्या नाम है? इसे कहा जाता है विजय घाट। वहीं दिल्ली स्थित जो महात्मा गांधी का समाधि स्थल है उसे कहा जाता है राजघाट, राजघाट। और ये दोनों समाधि स्थल यमुना नदी के किनारे हैं। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? आठ मई को मनाया जाता है। और रेड क्रॉस के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है कहां पर है? जिनेवा में है।
अब चलिए फटाफट पिछले क्लास का क्विक रिवीजन कर लीजिए। पहला क्वेश्चन, पीएम मोदी ने हाल ही में किस शहर में भारत के सबसे बड़े ड्रोन फेस्टिवल भारत ड्रोन महोत्सव 2022 का उद्घाटन किया? दिल्ली में। किस राज्य की कैबिनेट ने राज्यपाल की जगह अब मुख्यमंत्री को राज्य के विश्वविद्यालयों का चांसलर बनाने की मंजूरी दी है? पश्चिम बंगाल ने। पीएम मोदी ने हाल ही में किस शहर में इकतीस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए की अनेक परियोजनाओं की शुरुआत की? चेन्नई में। मोबाइल एक्सेस टेक कंपनी कीजी के अध्ययन के अनुसार वर्क फ्रॉम होम के लिए कौन सा शहर दुनिया का सबसे अच्छा शहर है? सिंगापुर। मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विसेज ने कैलेंडर वर्ष 2022 के लिए भारत के आर्थिक विकास दर के अनुमान को 9.1 प्रतिशत से घटाकर कितना कर दिया है? 8.8 प्रतिशत। किस लेखिका को अनुवादित हिंदी उपन्यास टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार मिला है? गीतांजलि श्री को। और डेजी रॉकवेल ने इस हिंदी उपन्यास का इंग्लिश में कन्वर्ट किया है, उन्होंने अनुवाद किया है। तो दोनों जो हैं गीतांजलि श्री और डेजी रॉकवेल, ये दोनों पुरस्कार साझा करेंगे, याद रखिएगा, ठीक है। हिंदी में इस उपन्यास का नाम है रेत समाधि। केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने किसानों को उर्वरक पर सब्सिडी प्रदान करने के लिए कितने करोड़ रुपए की अतिरिक्त राशि आवंटित की है? एक लाख दस हजार करोड़ रुपए की। हाल ही में किसने भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया है? नरेंद्र बत्रा ने। किस भारतीय को व्यापार पर तकनीकी बाधाओं पर विश्व व्यापार संगठन समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? अनवर हुसैन शेख को। किस भारतीय अभिनेता को सिनेमा में उनके योगदान के लिए फ्रेंच रिवेरा फिल्म फेस्टिवल में एक्सीलेंस इन सिनेमा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? नवाजुद्दीन सिद्दीकी को। अब लास्ट क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, भारत के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन कहां पर किया गया है? बिहार के पूर्णिया में। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस संयंत्र का उद्घाटन किया था। और याद रखिएगा, इथेनॉल नीति लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य बिहार है। दूसरा क्वेश्चन था, दूसरे भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहां पर किया गया? इसका आयोजन किया गया डेनमार्क की कैपिटल कोपेनहेगन में। अब चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का उपयोग करके विमान की लैंडिंग कराने वाली देश की पहली एयरलाइन कौन बनी है? दूसरा क्वेश्चन है, 27 अप्रैल 2022 से कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन से अलग हो गया? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।